सुर्टी विप्रती पन्नाते यदा इस्थास्यती निश्चला समाधाव चला बुद्धिस्तरा यूग मवाप्षिसी हे अरजुन जिस काल में सास्त्री मत भेदों से बिचलित हुई तेरी बुद्धी निश्चल हो जाएगी बहुत से लोग प्रश्ण करते हैं आ करके पर वो समझ नहीं पाते हैं दिखो क्लास भी है एक दो तीन चार पांच है साथ आठ नो दस ऐसे हैं न क्लास अब एक अच्छा वाला दस क्लास के बातों का बिरोध करे तो बिचारा नहीं जानता है कि दस्वी क्लास में यही चलता ह वो एक में है तो कहरा हमारी जो बुक है जो किताब है उसमें यह लिखा है तुम गलत बोल रहे हो तो तुम कच्छा एक में हो एक वाले से बात करो तो तुम्हें उत्तर सही मिल जाएगा यद्या पर वो दस क्लास का जो उत्तर दे रहा हो अपने क्लास से दे रहा है लेकिन तुम्हें गलत लग रहा क्योंकि तुम्हें एक क्लास में हो बिल्कुल ठीक ऐसे ही सास्त्री से धांत है इस्थिती के अनुसार उपदेश है अब आप जहां एक मोह ममता से युक्त इस्थिती वाले को धीरे से निकालना है उस उपदेश को उस महान जो जीवन मुक्त महा पुरुश है उसकी स्थिती वाले उपदेश से जोड़ोगे तो एक दूसरे का मिलानी नहीं होगा इसलिए हम भगवान कह रहे है जिस काल में सास्त्री मत भेदों से बिचलित हुई तेरी बुद्धी निश्चल हो जाएगी कब हो जाएगी जब गुरु चरणों में समर्पन हो जाएगा आप हमको सास्त्र क्या कह रहे हैं इससे मतलब नहीं हमारे गुरुदेव हमको क्या आदेश कर रहे हैं वो मतलब जैसे हम पूरे के पूरे डाक्टर के समर्पित हो जाते हैं कि आप जो डाक्टर दवा लिख देगा बस वही हम मेडिकल स्टोर से लेगे हमको आख उठा के दूसरी दवाईयों की तरफ नहीं देखना हम ये लाव मिलेगा उसी से जो हमारा डाक्टर लिख रहा है ठीक ऐसे इस सद्गुरुदेव की वचनों पर विश्वाश